Justice KM Joseph, Ajay Rastogi, Aniruddha Bose, Hrishikesh Roy और सीटी रविकुमार की 5 सदस्यीय संवैधानिक पीठ ने चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति की प्रक्रिया में सुधार की सिफारिश करने वाली याचिकाओं पर सुनवाई की। इस दौरान कोर्ट ने मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की चयन प्रक्रिया पर सवाल उठाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संविधान को अंगीकार हुए 72 साल हो गए, लेकिन चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के लिए कोई कानून नहीं है। अभी तक चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए कोई कानूनी प्रक्रिया नहीं है। हमारी नीति लोकतांत्रिक है और लोकतंत्र में चुनाव के जरिए सरकारें बदलती है। ऐसे में पारदर्शिता और शुद्धता गहराई से जुड़े हुए हैं और ये संविधान का मूल ढांचा है। सरकार बताए कि इस पर उसकी क्या राय है। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि मुख्य चुनाव आयुक्त को ऐसे चरित्र का होना चाहिए जो खुद पर बुलडोजर नहीं चलने देता। इस दौरान संवैधानिक पीठ ने पूर्व चुनाव आयुक्त दिवंगत टीएन शेषन का भी जिक्र किया। पीठ ने कहा कि टीएन शेषन जैसा व्यक्ति कभी कभी होता है। कोर्ट ने कहा कि आयुक्त को स्वतंत्र निष्पक्ष होना चाहिए। इसके लिए जरूरी है कि उसका चयन सिर्फ कैबिनेट की बजाय उससे कहीं ज्यादा बड़ी बॉडी की ओर से हो। राजनीतिक नेता बातें तो करते रहे हैं, पर जमीनी स्तर पर कुछ नहीं हुआ। कोर्ट ने कहा कि इस बारे में संवैधानिक चुप्पी का फायदा उठाया जा रहा है। इसके साथ ही संविधान के अनुच्छेद 324(2) में CEC ECS की नियुक्ति के लिए कानून बनाने की बात कही गई। पीठ ने कहा कि संविधान की चुप्पी का सभी ने फायदा उठाया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यहां तक कि संस्थान के मुखिया के तौर पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो खंडित कार्यकाल होता है, उसमें वो कुछ ठोस नहीं कर पाते। 2004 के बाद मुख्य चुनाव आयुक्तों की लिस्ट देखी जाए तो ज्यादातर ऐसे हैं जिनके 2 साल से ज्यादा का कार्यकाल भी नहीं है। पीठ ने कहा कि इसके साथ ही सरकार ये भी जानती है कि जिनको वह आयुक्त और मुख्य आयुक्त नियुक्त कर रही है, वो प्रावधान के मुताबिक अपना 6 साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएंगे। ऐसे में CEC स्वतंत्र रूप से काम नहीं कर पाते हैं। इस पर सरकार अपना रुख कोर्ट को बताए। जस्टिस जोसेफ ने कहा कि हम ये साफ देख सकते हैं कि यूपीए की सरकार रही हो या अभी की सरकार, यही हो रहा है और लगातार हो रहा है। CEC अपनी पूरी क्षमता से काम नहीं कर पा रहे हैं। केंद्र ने मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों के चयन के लिए कॉलेजियम जैसी प्रणाली की मांग करने वाली याचिकाओं का सुप्रीम कोर्ट में जोरदार विरोध किया। ये सुनवाई कोर्ट ने भविष्य में कॉलेजियम सिस्टम के तहत CEC और EC की नियुक्ति की प्रक्रिया पर 23 अक्टूबर 2018 को दायर की गई एक याचिका पर की है। इस याचिका में आरोप लगाया गया है कि केंद्र एक तरफा चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करती है। Bureau report.